Hello everyone, welcome to Success with RAI ACADEMY. जब भी हम न्यूज़पेपर के बिजनेस सेक्शन में जाते हैं, बिजनेस पेज पर जाते हैं, तो हमें एक टर्म मिलता है एफडीआई, यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। तो आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि ये एफडीआई है क्या, इसकी परिभाषा क्या है, इसके लाभ और नुकसान राष्ट्र के लिए, किसी देश के लिए क्या है और इसका क्या महत्व होता है। सबसे पहले हम एफडीआई की फुल फॉर्म के बारे में जानते हैं, जिसका फुल फॉर्म होता है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, जिसे हिंदी में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश बोला जाता है। इसकी अगर हम परिभाषा की बात करें या एफडीआई को अगर समझने की कोशिश करें तो एफडीआई मतलब होता है जब किसी देश की कंपनी दूसरे देश की कंपनी में पैसा लगाती है तो उसे प्रत्यक्ष विदेशी निवेश बोला जाता है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट बोला जाता है। सपोज करिए अगर भारत की टीसीएस कंपनी है या फिर इंफोसिस कंपनी है, वो न्यूजीलैंड के या ऑस्ट्रेलिया के किसी कंपनी में पैसा लगाएगी तो उसे एफडीआई बोला जाएगा। उसके बदले टीसीएस या इंफोसिस को उस कंपनी के कुछ शेयर्स मिलेंगे या फिर लाभ मिलेगा या फिर हिस्सेदारी मिल सकती है। तीनों ही बातें एफडीआई में हो सकती हैं। तो ये बेसिक परिभाषा है कि दूसरे देश की कंपनी जब किसी दूसरे देश की कंपनी में पैसा लगाती है तो उसे एफडीआई बोला जाता है और ये हिस्सेदारी के माध्यम से होता है। एफडीआई की अगर हम कार्य प्रणाली की बात करें तो एफडीआई की आशा रखने वाले जो संगठन होते हैं वो केवल उन्हीं व्यवसायों का चयन करते हैं जिनके पास कुशल या फिर कुशल कार्यबल होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, उम्मीद होती है कि ये बिजनेस ग्रो करेगा, उसी में पैसा इन्वेस्ट किया जाता है एफडीआई के माध्यम से और ज्यादातर पर ये विकासशील राष्ट्रों में ज्यादा प्रभावी होता है। अगर हम बात करें एफडीआई के महत्व की, अभी तक कार्यप्रणाली को हमने समझा, इसका महत्व बहुत होता है क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किसी कंपनी की छवि उजागर हो जाती है। अगर टीसीएस किसी छोटी कंपनी में एफडीआई निवेश करता है तो जाहिर सी बात है वो जो कंपनी है वो विश्व के पटल पर आएगी। भारत में उसको जानने की उत्सुकता होगी कि टीसीएस जैसी कंपनी किस कंपनी में पैसा लगा रही है। तो ये भी एक महत्व को बढ़ाती है। छोटी कंपनी में जब पैसा लगाया जाता है तो वो फिर छोटी नहीं रह जाती, वो कंपनी बड़ी हो जाती है। प्रत्यक्ष विदेशी निवेश से विकासशील देशों को निम्नलिखित तरीके से धन भी मिलता है, जैसे कि आधारभूत संरचना के माध्यम से, ऊर्जा के माध्यम से, जलवायु परिवर्तन के प्रभावों का मुकाबला करने के लिए इस तरीके से भी एफडीआई इन्वेस्टमेंट की जाती है। प्रत्यक्ष निवेश जो होता है, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी कि एफडीआई के अगर हम प्रकारों की बात करें, टाइप्स की बात करें, तो जैसे कि क्षैतिज प्रत्यक्ष निवेश होता है, लंबवत प्रत्यक्ष निवेश होता है, सामूहिक निवेश होता है। क्षैतिज प्रत्यक्ष निवेश की अगर हम बात करें तो संगठन जब विदेशी राष्ट्र में उसी प्रकार का व्यवसाय स्थापित और चलाता है, जैसे कि वो अपने घर में चला रहा है। मान लीजिए जैसे IT sector है इंफोसिस, जब वो ब्रिटेन की किसी IT sector में ही कंपनी में एफडीआई करेगा तो उसे क्षैतिज प्रत्यक्ष निवेश बोला जाता है। लंबवत निवेश किसे बोला जाता है? जब संगठन दूसरे देश में एक पूरक व्यवसाय संगठन खरीदता है, यानी कि अगर मान लीजिए यूके का एक फर्नीचर निर्माता एक विदेशी संगठन में दिलचस्पी ले रहा है जो उसे लकड़ी की सामग्री उपलब्ध कराता है, तो उसे लंबवत निवेश बोला जाता है। अगर हम संगठन निवेश की बात करें, समूह निवेश की बात करें, तो एक संगठन एक विदेशी संगठन में निवेश करता है जिसके उसके मूल संरचना से कोई समानता नहीं है। यानी अगर इंफोसिस किसी दूसरे देश की जो कपड़ा कंपनी है, जो क्लॉथ कंपनी है, उसमें अगर निवेश कर रही है तो फिर ये समूह निवेश में आता है। यानी कि एक IT sector और फैब्रिक वाले चीजों में पैसा लगा रही है तो ये समूह निवेश में आता है। एफडीआई के उदाहरणों को अगर हम और तरीके से समझें कि एफडीआई, जैसा मैंने बताया, एफडीआई होता कैसे है, या तो कोई कंपनी दूसरे देश की कंपनी में विलय के माध्यम से एफडीआई करती है, या फिर अधिग्रहण के माध्यम से एफडीआई करती है, या फिर भागीदारी के माध्यम से एफडीआई करती है। एफडीआई जो भागीदारी है वो भी विभिन्न क्षेत्रों में हो सकती है, जैसे कि सर्विस सेक्टर में हो सकता है, रिटेल सेक्टर में हो सकता है, या फिर जो प्रोडक्शन में भी हो सकता है। अब इसके फायदे और नुकसान के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश के ज्यादातर फायदे होते हैं, क्योंकि विकासशील देशों में प्रौद्योगिकी को ये लेकर आता है। जाहिर सी बात है, जब कोई बड़ी कंपनी छोटी कंपनी में निवेश करती है तो छोटी कंपनी का ऊपर उठना स्वाभाविक है। साथ ही प्राप्तकर्ता संगठन के कर्मचारी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रचलित लक्ष्यों को पूरा करने के लिए नवीन तरीके सीखते हैं, नई टेक्नोलॉजी के बारे में जानते हैं। ये एक सबसे बड़ी सबसे बड़ा पॉइंट है। और जो उनका विकासशील देशों का जीवन स्तर बढ़ता है, जितना ज्यादा एफडीआई आता है उतने ज्यादा ग्रोथ होती है उस देश की। जैसे कि भारत में लगातार एफडीआई का जो आंकड़ा है वो पीक पर है। उसके बाद दीर्घकालिक ऋण की भी स्थापना होती है। जितना ज्यादा किसी देश में ऋण आता है या फिर एफडीआई आता है, वो आईएमएफ से, वर्ल्ड बैंक से या एशियन डेवलपमेंट बैंक से ऋण भी उसी मात्रा में ले सकते हैं। तो ये भी एक इसका सबसे बड़ा फायदा होता है। अब अगर हम इसके नुकसान की बात करें तो नुकसान भी है। देखिए, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश उन प्रमुख उद्योगों के लिए उपयुक्त नहीं है जो किसी राष्ट्र के लिए रणनीतिक है। जैसे कि अगर हम बात करें, जैसे डिफेंस सेक्टर के लिए ये उचित नहीं होता है, लेकिन भारत ने डिफेंस में दे रखा है। और जो अस्तित्व होता है या फिर किसी जो प्रमुख फोकस होता है वो चला जाता है। जैसे कोई चीज प्रचलित होती है भारत में किसी कंपनी में, अगर फिर दूसरी कंपनी उसमें एफडीआई करती है तो कहीं ना कहीं वो जो लाभ होता है वो दूसरे देश चला जाता है। ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक इसमें होता है। तो ये एक शॉर्ट वीडियो था, छोटा वीडियो था, ताकि आपको सिर्फ एफडीआई के बारे में बताया जा सके। आंकड़े बहुत हैं, एफडीआई के आंकड़े बदलते रहते हैं, इसलिए इस वीडियो में आंकड़े आपको नहीं बताए गए हैं। एफडीआई होता क्या है और इसके फायदे और नुकसान क्या है, ये बताया गया है। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।